Hello viewers, welcome back to my channel. आज हम बनाएंगे gopal ji ki pagdi। मैंने जो ड्रेस बनाई थी ये वाली, इसकी मैचिंग की पगड़ी बनाएंगे। इस ड्रेस का जो वीडियो है बनाने का वो मैंने ऑलरेडी अपने चैनल पे अपलोड कर दिया, वहाँ से देख सकते हो। न-, पगड़ी बनाने के लिए सबसे पहले आपको चाहिए इस तरीका का टैग, आप ये देख सकते हैं ये कुर्ते का टैग है। और आपको चाहिए इस तरीके के लिए डेकोरेशन के लिए चीज़ें, मैचिंग के लिए फैब्रिक ले लीजिएगा आप इस तरीके से। हमको चाहिए ये इंच टिप, हमको चाहिए ये थ्रेड और ये पेन। सबसे पहले हम ये पेपर लेंगे और इस पेपर पे एक बॉक्स ड्रॉ करेंगे। देखिए इस तरीके का पेपर है जो आसानी से मुड़ जाता है वो। सबसे पहले हम इस पे एक, अ, बॉक्स बनाएंगे। तो जो बॉक्स है उसकी जो लंबाई रहेगी वो तीन इंच रहेगी और जो चौड़ाई रहेगी वो एक इंच रहेगी। आप इससे एक, दो और तीन, तीन साइज़ के गोपाल जी की पगड़ी बना सकते हैं। आप सेम यही प्रोसेस फॉलो करके देखिए इस तरीके से हम क्या करेंगे, अब इसमें एक बॉक्स बना लेंगे। जैसे मैं बना रही हूँ वैसे ही बना लीजिए इस तरीके से। जब आप ये पेपर लें तो ध्यान रखिए ज़्यादा सॉफ्ट नहीं होना चाहिए, ना ज़्यादा हार्ड, मीडियम होना चाहिए, नहीं ईजिली गोल सर्कल बन जाए इसका। ये देखिए अब इसे हम काट लेंगे। अब हमें क्या करना है, इसको डबल फोल्ड करना है इस तरीके से। ये मैंने डबल फोल्ड कर लिया, आप देख सकते हैं इस तरीके से ऐसे। आप देखिए थोड़ा सा मुझे लग रहा है इसे ट्रिम करने की ज़रूरत है तो मैं इसे थोड़ा सा ट्रिम कर दूंगी इस तरीके से, ऐसे इस तरीके से। अब मैं पेन लूँगी और इस पर एक बोट टाइप से आप देख सकते हैं इस तरीके से ऐसे एक बोट टाइप से ड्रॉ कर दूंगी। आप भी ऐसे ड्रॉ कर लीजिए जैसे मैंने की। इसका कोई मेजरमेंट नहीं है, रैंडम आपको ऐसे ड्रॉ कर लेना है। अब मैं अभी आपको इसको काट के बता देती हूँ। आपको इसको इस तरीके से काट लेना है। आपको ध्यान देना है बस आगे जो एरिया है वो वी जैसा बन जाए हमारा। ये देखिए मैं आपको ओपन करके बता देती हूँ, ये इस तरीके से बन गया है। अब हम क्या करेंगे, इसको इस तरीके से चिपकाएंगे। तो हम ग्लू की हेल्प से चिपकाएंगे। जब आप इसको चिपकाओ तो चिपकाने से पहले अपने बाल गोपाल का आप साइज़ ज़रूर ले लें कि वो एक, दो और तीन किस नंबर के, उनके सिर का साइज़ लेके पेन से मार्क करके फिर ग्लू लगा के फिर आपको चिपका देना है। इस तरीके से देखिए मैंने इसको ऐसे चिपका दिया है। और जब आप इसको चिपकाएं तो थोड़ा सा इस कम यानी इसको ढीला रखें। आप देखिए आप हमने एक कपड़ा ले लिया है। इस तरीके से आप कपड़ा ले लें और इस पे एक ऐसा सर्कल यानी पगड़ी के साइड से थोड़ा बड़ा बड़ा काट लीजिए, ना ज़्यादा बड़ा काटिएगा ना ज़्यादा छोटा, बस इतना अंदाज़ा लगा लीजिए। पूरा कपड़ा डालें तो जो हमने पेपर से ये फ्रेम बनाया है इसके अंदर पूरा चला जाए। तो देखिए इस तरीके से अब हम क्या करेंगे, इसमें ग्लू लगाएंगे। पूरे में आप इवन ग्लू लगाइए, ज़्यादा या कम नहीं लगाइए। ज़्यादा लगा देंगे आप तो जो पगड़ी है ना, जब हम डालेंगे गोपाल जी को उस टाइम उठी उठी दिखेगी। ये नीचे करेंगे और ये वाला सेक्शन ऊपर रखेंगे और इस तरीके से इसे कपड़ा डालेंगे। आप कपड़ा डालने के बाद भी एक बार भ-, भगवान जी का साइज़ ले लीजिए। अगर उन्हें ये ढीली आ रही है तो आप क्या करिएगा, एक और कपड़े की लेयर लगा दीजिएगा जिससे उन्हें फिट हो जाएगी। इस तरीके से इसे आराम से दबा दबा के एकदम राउंड शेप दे देना है, ज़्यादा हार्ड हाथों से नहीं दबाना। ये देखिए ये बन के इस तरीके से तैयार हो गई। अब हम ये कपड़ा ले लेंगे। मैं बता देती हूँ इस कपड़े की लंबाई और चौड़ाई कितनी है, आप इसे थोड़ी कम या ज़्यादा ले सकते हैं। देखिए इसकी जो लंबाई है 5.2 इंच है, इसकी जो चौड़ाई है 1.8 इंच है। तो इतनी लंबाई का आप कपड़ा एक ले लीजिए। अब मैं क्या करूँगी, इसकी जो किनोर है वो ग्लू से चिपका दूंगी। आप चाहें तो मशीन से सिल सकते हैं, आप चाहें तो इसमें लेस भी लगा सकते हैं। मेरा कपड़ा काफ़ी चमकीला था तो मैंने इसमें लेस नहीं लगाई और इसे डायरेक्ट ग्लू ग्लू से चिपका लिया। तो इस तरीके से आप भी इसे चिपका लीजिए जैसे मैं इसे चिपका रही हूँ। ये देखिए इस तरीके से आप जब ऐसे चिपकाएंगे ना उस टाइम ग्लू के थोड़े धागे बन जाएंगे, तो उसकी कोई टेंशन नहीं लीजिएगा, क्योंकि वो बाद में जब सूख जाती है तो हमारा पूरा ग्लू साफ हो जाता है। ये देखिए मैंने इसे इस तरीके से चिपका दिया है और ये चिपक के एकदम रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इसके जो दोनों किनारे हैं वो भी चिपका देंगे। मेरा ये कपड़ा फैलने वाला है इसलिए मैंने इसे चिपकाया। अगर आप कॉटन की बना रहे हो तो आपको चिपकाने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि कॉटन का कपड़ा नहीं फैलता है तो उसको इसके किनारे भी बनाने की ज़रूरत नहीं होती। अगर आप लेस लगाते तो भी चिपकाने की ज़रूरत नहीं होती आपको। ये देखिए मैंने इस तरीके से ऐसे इसे चिपका दिया है। अब ये रेडी हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, इसकी प्लेट्स बनाएंगे। तो मैं अभी आपको प्लेट्स बना के बता दे रही हूँ। आप इसकी छोटी छोटी पतली पतली प्लेट्स बनाइएगा, क्योंकि ऊपर चिपकाने के बाद मोटा हो गया है। तो मैंने दोनों हाथों की हेल्प से ऐसे इसकी प्लेट्स बना ले रही हूँ। प्लेट्स बनने में मुझे थोड़ी सी परेशानी आई थी, पर ये देखिए ये एकदम प्लेट्स बन के तैयार हो गए। और देखिए कितना ब्यूटीफुल लग रहा है। अब हम इसे थ्रेड से बांध देंगे। आप भी किसी भी कलर का थ्रेड ले लीजिए, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि ये बनने के बाद दिखता नहीं है। आप इसे एकदम नीचे से बांधिएगा, ध्यान और टाइट हाथों से बांधिएगा, ओके, ताकि जब हम इसे चिपकाएं तो दिक्कत ना जाए। ये देखिए मैंने एकदम नीचे से बांधा है और ये देखिए बनने के बाद ये कितना प्रिटी लग रहा है ना, इस तरीके से। अब हम क्या करेंगे, इस पे मैं इस तरीके से कुंदन चिपका दूंगी, इसे थोड़ा डेकोरेट कर दूंगी। आप चाहें तो इस पे कुंदन चिपकाएं और आप चाहें तो इसको ऐसे ही छोड़ दें। तो देखिए इस तरीके से मैं इस पे ऐसे कुंदन चिपका लेती हूँ ताकि ये देखने में थोड़ा अच्छा लगे। मैंने इस, आपको बताया था मैंने इसमें लेस नहीं लगाई है तो ये थोड़ा सा मुझे फीका फीका लग रहा था, इसलिए मैंने इसमें ही कुंदन अटैच कर दिए हैं। आप चाहें तो करें और चाहें तो छोड़ दें। तो मैं इसमें अटैच करके आपको अभी बता दे रही हूँ। देखिए ऐसे मैं अटैच कर ले रही हूँ। ये देखिए मैंने इस तरीके से अटैच कर लिया और अटैच होने के बाद ये देखिए कितनी क्यूट लग रही है ये, है ना। अब हमको क्या करना है, ये लेस लेनी है और ये देखिए ये पगड़ी है जो हमारी इस तरीके की, उसका ये फ्रंट साइड है। तो हमें यहाँ फ्रंट से ही लगाना शुरू करनी है। जो फ्रंट है उसके थोड़े ऊपर से लेना है, जैसे मैं लगा रही हूँ आप भी सेम ऐसे ही लगा दीजिए, ऊपर से लगाना शुरू कीजिएगा उन टॉप से। तो देखिए ऐसे इसको ऐसे दबा के इस तरीके से, और नीचे जब आप लगाएं तो ध्यान रखिएगा जो हमने ग्रीन कलर का कपड़ा लगाया है वो नहीं दिखना चाहिए, नहीं तो वो अच्छा नहीं लगेगा।
आप चाहें तो मैचिंग का कपड़ा भी ले सकते हैं कि थोड़ा बहुत दिखे तो दिक्कत ना जाए, पर मेरे पास ये कपड़ा मैं हमेशा इस बात का ध्यान रखती हूँ कि हमारा जो हमने लिया है अस्तर का कपड़ा वो ना दिखे। तो देखिए ऐसे इस तरीके से करके अब मैं ये लेस को काट दूंगी और इन जो दोनों लेस के किनारे बचे हुए हैं इन्हें अच्छे से ग्लू से फिक्स कर दूंगी ताकि पूरे सेटल हो जाए, ये बाद में ना निकले। और ये देखिए ये जो हमारा ऊपर लटक रहा है ये मैं इसको हटा दूंगी एकदम, ये साफ कर दिए मैंने इसके कोने एकदम, और इस तरीके से ग्लू लगा के इसको भी एकदम फिक्स कर दूंगी। आप आप देख सकते हैं ये कुछ इस तरीके से बनके तैयार होगी। अब मैं ये देखिए मैंने फ्लावर बनाए हुए हैं जो मैंने लेस से और नेट के कपड़े से बनाए हैं, तो मैं उन्हें यहाँ अटैच करूँगी। तो मैं अभी आपको अटैच करके बता देती हूँ। जब हम ये सब इनमें लगाते हैं ना तो जो हमारी पगड़ी बनती है वो बहुत ही अच्छी लगती है और ये ईजिली बन भी जाते हैं और अटैच भी हो जाते हैं। देखिए इस तरीके से मैंने इसे अटैच कर दिया और आप देख सकते हैं अटैच होने के बाद ये कुछ इस तरीके से आपको अटैच करने, थोड़े से हल्के हाथों से, ज़्यादा प्रेस नहीं करना, आराम से। मैंने ये तीन फूल लगाए हैं, आप चाहें तो एक भी लगा सकते हैं, पर एक लगा लीजिए क्योंकि हमने ये लेस से बनाई है तो थोड़ा सा इसमें अच्छा लुक आ जाता है। इस तरीके से ये देखिए मैंने ये गोल्डन कलर का भी अटैच कर दिया। ये गोल्डन कलर का फूल जो है वो मैंने लेस से बनाया है, जो एक सेंटीमीटर की लेस आती है ना उसी को फोल्ड करके बनाया हुआ है। और ये तीसरा हम देखेंगे इस तरीके से, ये जो है इस तरीके से ये मैंने तीसरा वाला लगा दिया। इस तरीके से देखिए अभी भी मैं उसको थोड़ा सा और डेकोरेट करूंगी। देखिए कुछ इस तरह से लग रहा है। अब मैं इसे थोड़ा सा और डेकोरेट करूंगी। डेकोरेशन के लिए देखिए मेरे पास इस तरह का मोती है तो मैं इसमें वो अटैच करूंगी। आपके पास कुछ और हो आप वो भी ले सकते हैं, जो आइटम आपके पास अवेलेबल हो आप मैंने जो लगाया है उसकी जगह रिप्लेस करके अपने आइटम लगा सकते हैं, जो चीज़ें हो। ये देखिए इस तरीके से मैंने इसे लगा दिया है। अब देखिए ये प्लास्टिक का जो फूल है मेरे पास वो है, मैं इसको भी अटैच कर दूंगी। अभी मैं आपको अटैच करके दिखा देती हूँ तरीके से, ऐसे इस तरीके से। देखिए इसका लुक कितना अच्छा लग रहा है ना। अब ये क्या करेंगे, जो बची हुई जगह थी वहाँ लेस लगा देंगे। आ, ये मैंने दो लेस की लेयर लगाई है। अगर आपकी लेस चौड़ी हो तो आप एक ही लेयर से काम चला सकते हैं, आपको दो लेयर लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। मेरी लेस की चौड़ाई काफ़ी कम थी इसलिए मैंने दो ले, लेयर लगाई है। और मैंने जो करा है बाद में लेस, पहले एक लेस लगाई, फिर ये सब चिपकाया, फिर दूसरी लेस लग, लगाई है, दूसरी लेयर उसकी। और आप चाहें तो दोनों लेयर एक साथ लगाएं, उसके बाद में फूल चिपका दें, इसमें कोई इशू नहीं है। ओके, ये देखिए मैंने इस तरीके से ऐसे चिपका रही हूँ। बस जैसे मैं इसे अटैच कर रही हूँ ना उस बात का ध्यान रखना है ताकि आपकी जो पगड़ी का है ना वो लुक एकदम परफेक्ट लुक आ सके जैसे मेरी पगड़ी का आ रहा है। ओके, ये देखिए हम इसे ऐसे एंड से हटा देंगे और इस तरीके से ऐसे इसे चिपका देंगे। अब देखिए मेरे पास ये एक और मोती था तो मैंने इसमें ये भी लगा दिया। देखिए कुछ इस तरीके से ऐसे, ये देखिए आप देख सकते हैं ये बनने के बाद कितनी क्यूट लग रही है ना। अगर आपको मेरा ये ब्लॉग पसंद आया तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना। Thank you for.